नमस्कार प्रिय दर्शकों, मैं हूं astrologer Ravi Gupta और स्वागत करता हूं आज के मेरे बहुत ही विशेष कार्यक्रम। जी हां दर्शकों, आज मैं आपको बताऊंगा कि प्रत्येक मनुष्य के अंदर बुद्धिमत्ता, विचार, वाणी कारक और कर्म क्षेत्र में फाइनेंस और मैनेजमेंट के कारक ग्रहों में युवराज बुध जो है ये 12 नवंबर से 20 नवंबर तक अस्तगत होने जा रहे हैं। जब ये अस्तगत होंगे तो 21 नवंबर से लेकर के 10 दिसंबर तक ये वृश्चिक राशि में रहेंगे, जो इनकी शत्रुगत राशि है, मंगल की राशि। और 10 दिसंबर से लेकर के 20 दिसंबर तक फिर ये जो है धनु राशि में रहेंगे। यानी दोनों राशियों में बुध जो होगा ये बहुत ज्यादा शुभकारी फल नहीं देगा। तो मैं आपको बताऊंगा कि जब बुध अस्तगत हो रहे हैं तो कर्म क्षेत्रों पे इसका क्या-क्या प्रभाव पड़ेगा। दूसरी महत्वपूर्ण जानकारी मैं यह भी दे दूंगा कि मेष राशि से लेकर के मीन राशि वाले जब बुध अस्तगत हो रहे हैं तो इसका प्रभाव आपके जीवन पे क्या-क्या पड़ेगा। प्रिय दर्शकों, सबसे पहले एक महत्वपूर्ण जानकारी आपको यह दे दें, बुध जो है जब 21 नवंबर से 10 दिसंबर के मध्य में वृश्चिक राशि में रहेंगे तो वृश्चिक राशि के मालिक मंगल बुध से शत्रुबद्ध संबंध रखते हैं। यानी शत्रु राशि में अगर बुध अस्त हो रहा है तो निश्चित तौर पे जो है इसके अशुभ प्रभाव में कमी आएगी। जब कोई ग्रह शत्रु राशि में हेल्दी पोजीशन पे रहता है तो प्रभावशाली होता है, और अगर वह कमजोर हो जाए, अस्तगत हो जाता है शत्रु राशि में, या फिर जो है किसी कारण से पीड़ित हो जाता है, या शत्रु नक्षत्र में हो या शत्रु राशि से दृष्ट हो जाता है, तो उसके अशुभता के प्रभाव में कमी आती है। इसीलिए कभी-कभी गोचर में किसी ग्रहों का प्रभाव अगर कम भी होता है तो यह शुभकारी होता है। यानी फिर 10 दिसंबर से लेकर के 20 दिसंबर तक यह ग्रह जो है धनु राशि में अस्तगत रहेंगे, क्योंकि 20 दिसंबर तक बुध अस्तगत रहेगा। और धनु राशि का स्वामी जो होते हैं बृहस्पति, जिनका बुध से तालमेल शुभ नहीं है, यानी बुध का शत्रुगत राशि में रहने के बाद भी यह अस्तगत होना निश्चित तौर पे शुभ और लाभकारी फल की स्थितियों को दिखाएगा। परंतु एक तथ्य को समझने वाली बात है, जिन लोगों की पत्रिका में बुध की स्थिति बहुत अच्छी है, अर्थात मित्रगत राशि में है, कारकत्व स्थान पे है या फिर उच्चस्थ अवस्था में है या स्व राशि है, तो उनके लिए यह बुध का अस्तगत होना थोड़ा सा परेशानी दे सकता है। अतः आप लोगों को राशिगत जो भी उपाय बताऊंगा वह अवश्य करना चाहिए। सर्वप्रथम देखिए, बुध हमारे जीवन में वाणी कारक होते हैं, बुद्धि कारक होते हैं, विचारों के कारक होते हैं। जब ये अस्तगत होंगे तो निश्चित तौर पे जिनके कुंडली में बुध खराब है, जिनको कुंडली में निर्णय लेने में दिक्कतें होती थी, जो लोग कभी-कभी ज़्यादा बोलना चालू कर देते थे, इमोशनली गलत फैसले लेते थे, ये astgat budh होना शुभ हो जाएगा उनके लिए, क्योंकि बुध के प्रभाव में जब कमी आएगी तो निश्चित तौर पे उनके भी जीवन में अशुभ प्रभाव में कमी आना चालू हो जाएगा। लेकिन फिर भी जो भी व्यक्ति गायन वादन से रिलेटेड, फाइनेंस से रिलेटेड, बैंकिंग सेक्टर से रिलेटेड है, फूडिंग से रिलेटेड, रेस्टोरेंट से रिलेटेड कर्म क्षेत्रों में है, इसके अलावा जो है जो भी व्यक्ति वक्ता है या प्रवक्ता है, पॉलिटिक्स के क्षेत्र में है, बड़े-बड़े उद्योगपति हैं, क्योंकि बुध सीधे व्यापार के कारक होते हैं, या फिर किसी कंपनी के अंतर्गत में जो है सुपरवाइजर से रिलेटेड काम करते हैं, खास करके जो व्यक्ति लॉ से रिलेटेड है, जुडिशियल से रिलेटेड कर्म क्षेत्रों में है, या फिर कोई व्यक्ति किसी पद को लेकर के उसकी गरिमा का सीधा-सीधा वक्ता है, उन लोगों के लिए, खास करके मीडिया लाइन वालों की बात मैं करूं, थोड़ा सा दिक्कतें हो सकती हैं। अतः जो भी व्यक्ति इन क्षेत्रों में है, आप लोग एनी टाइम एक्टिव रहिएगा, अपनी बुद्धिमत्ता और वाणी पे पूर्ण रूपेण नियंत्रण रखिएगा, क्योंकि देखिए जब कोई ग्रह नीचगत होता है या astgat होता है तो इसके प्रभाव में, इसके कर्म क्षेत्रों में थोड़ी सी कमी तो दिखती ही है, इसीलिए थोड़ा ध्यान आपको रखना चाहिए। इसके अलावा जो भी व्यक्ति नसों की बीमारियों से रिलेटेड है, यूरिन इन्फेक्शन से रिलेटेड है, जो भी व्यक्ति किडनी से रिलेटेड, हृदय से संबंधित, ब्रेन से रिलेटेड समस्याओं से ग्रसित है, आप लोगों के लिए यह बुध का astgat होना थोड़ा सा परेशानी को बढ़ाने वाला रहेगा, क्योंकि बुध जो है निश्चित तौर पे जो है थोड़े से आपके प्रभाव को बढ़ाएगा। हालांकि प्लस पॉइंट देखिए यहाँ पे ये है कि बुध क्योंकि शत्रुगत राशि में वृश्चिक और धनु में रहेंगे इस टाइम पे, इसीलिए उतना ज्यादा शुभ फल नहीं प्राप्त होगा, फिर भी थोड़ी सावधानी अवश्य रखनी चाहिए। हालांकि राशि के अनुसार मैं उपाय तो अवश्य बता दूंगा। तो चलिए अब मैं बताता हूं कि जब यह बुध astgat हो रहे हैं तो इसका प्रभाव मेष राशि से लेकर के मीन राशि वाले आपके ऊपर क्या पड़ेगा। सबसे पहले प्रारंभ करते हैं मेष राशि वाले। मेष राशि वाले जब बुध astgat होंगे तो आपकी कुंडली में यह स्थिति आठवें घर और नौवें घर में गोचर करने वाला रहेगा। अर्थात निश्चित तौर पे बुध आपको 10 दिसंबर तक जो है ए, कानूनी परेशानियों से बचाएगा, केस मुकदमा से बचाएगा, घरेलू विवाद की समस्याओं को यह ठीक कर देने वाला रहेगा। और सबसे महत्वपूर्ण बात क्या, रिश्तेदारों के पास या छोटे भाई बहनों के पास पैसे जो आपके फंसे हुए थे वह मिल जाएंगे। यह आपको कर्ज से मुक्ति की ओर भी लेकर के जाने वाला रहेगा, गलत निर्णय से भी बचाने वाला रहेगा। और सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है कि बहुत हद तक धन संचय तो कराएगा ही कराएगा। तदुपरांत 10 से 20 दिसंबर के मध्य में बुध आपको भाग्योन्नति, पदोन्नति, सफलता के रास्तों को खोलने वाला रहेगा। इसके अलावा आपको सरकारी कामकाज का पूर्ण रूपेण लाभ मिलेगा, संतान सुख, हेल्थ में सुधार और इसके अलावा जो है प्रमोशन और पदोन्नति के अलावा एक विशेष पद की प्राप्ति भी करवा सकता है। इस समय विदेश यात्रा से रिलेटेड कुछ संजोग तो प्राप्त होंगे ही होंगे, लेकिन आपको एक्टिव रहना बहुत ज़्यादा जरूरी रहेगा। बुध के फल को और बेहतर बनाने के लिए जब तक बुध astgat है, कोशिश कीजिए प्रत्येक दिन गणेश जी को किशमिश का भोग लगाने का।
वृषभ राशि वाले जब बुध अस्तगत रहेंगे तो आपकी कुंडली में सातवें और आठवें भाव में गोचर करने वाला रहेगा। अर्थात आपके जीवन में 21 तारीख से लेकर 10 दिसंबर के मध्य में वैवाहिक जीवन में जो समस्याएं आ रही थी इसमें सुधार आ जाएगा। विवाह के लिए उपयुक्त रिश्ते आ जाएंगे, धन संचय होना चालू हो जाएगा, पार्टनरशिपिंग में जो परेशानियां चल रही थी उसमें जो है कमियां दिखनी चालू हो जाएंगी, भूमि मकान वाहन संपत्ति के लाभ मिलेंगे, पुराने मित्रों का सहयोग और प्रेम से विवाह के लिए आपकी स्थितियों में सुधार आ जाएगा। किसी कारण से आप ज़्यादा बोल देते थे या क्रोधवश कुछ ज़्यादा बोल दिए जिसमें रिलेशनशिप खराब हो रहे थे, तो यह आपके कठोर वाणी पे और बिना किसी भी कारणों से अपशब्द वाणियों पे नियंत्रण करने वाला रहेगा। इसके बाद 10 दिसंबर से 20 दिसंबर के मध्य में बुध अष्टम स्थान में आपको किस मुकदमा से रक्षा कर देगा, पेट और पैरों की समस्याओं से बचा देगा, धन का बरसात होने की स्थितियों में ले आने वाला रहेगा क्योंकि द्वितीय स्थान को ये सातवीं दृष्टि से देखेंगे, और उच्च शिक्षा, संतान सुख, सरकारी कामकाज का लाभ और सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है कि ससुराल पक्ष से तालमेल के अलावा जो है आपको हर मामलों में यह सफल बनाएगा और खानदानी प्रॉपर्टी का लाभ भी दे देगा। फिर भी बुध के फल को बहुत बेहतर बनाना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, प्रत्येक दिन ओम बुध बुधाय नमः मंत्र का जाप करना है और गुरुवार के दिन हरे रंग का वस्त्र का प्रयोग करना आपके लिए बेहतर रहेगा। तांबे के जल में भी पानी पीना आपके लिए बेहतर रहेगा। मिथुन राशि वाले जब बुध अस्तगत होंगे तो आपकी कुंडली में 21 नवंबर से 10 दिसंबर तक ये अष्टम हाउस में रहेंगे शत्रुगत राशि में। जब शत्रुगत राशि में यह प्रबल रहते वृश्चिक राशि में तो आपको ज्यादा परेशान करता, यानी 21 तारीख से लेकर 10 दिसंबर के मध्य में जो है आपके जीवन में लाभ की संभावनाओं को बढ़ाएगा, क्योंकि ये 12 तारीख से प्रबल हो रहे हैं तो निश्चित तौर पे आपके लिए लाभकारी रहेगा। यानी निश्चित तौर पे आपके जीवन में यह जो है केस मुकदमाओं से रक्षा से बढ़ाएगा, संतान सुखों में वृद्धि के अवसर को बढ़ाने वाला रहेगा, धन की प्राप्ति कराने वाला रहेगा। बुरे से बुरे स्थितियों में आप आत्मविश्वासी रहिएगा। सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है कि माता के स्वास्थ्य जो खराब चल रहे थे उसमें यह कमी कर देगा। मानसिक शांति के अलावा जो है समझ लीजिए उच्च प्रकार के लोगों से संपर्क भी करा देगा। आपकी बुद्धिमत्ता बहुत अच्छी चलेगी। फिर 10 दिसंबर से लेकर के 20 दिसंबर के मध्य में विवाह के लिए उपयुक्त रिश्ते भी आ जाएंगे। व्यापारिक और नौकरी वाले क्षेत्रों के लिए लाभ की संभावनाएं बनेंगी। इसी समय व्यापार और नौकरी में बदलाव की अच्छी स्थितियां देखने को मिलेंगी। मेंटल पीस, उच्च प्रकार के लोगों से संपर्क और बुरे से बुरे परिस्थितियों में भी आपको किसी भी स्थितियों में धन की कमी बुध होने नहीं देगा। यानी कहीं ना तो कहीं मिथुन राशि वाले आपके लिए बहुत ही लाभकारी रहेगा। इसके फल को बहुत बेहतर बनाना चाहते हैं तो प्रत्येक दिन कोशिश करें गणेश चालीसा का पाठ करने का, या फिर ओम गण गणपति नमः मंत्र का जाप बेहतर रहेगा आपके लिए।
कर्क राशि वाले जब बुध अस्तगत होंगे तो निश्चित तौर पे बुध 12 नवंबर से 21 नवंबर के मध्य में आपकी कुंडली के चतुर्थ स्थान पे रहेंगे। अर्थात 12 नवंबर से लेकर के 21 नवंबर के मध्य में आपको थोड़ा सा माता का स्वास्थ्य खराब और कर्म क्षेत्रों में दिक्कतें हो सकती हैं, सावधान रहने की आवश्यकता रहेगी। 21 नवंबर से 10 नवंबर के मध्य में लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट का बड़ा लाभ मिल जाएगा। धन की प्राप्ति के रास्तों के अलावा केस मुकदमा से आपके जीवन में रक्षा हो जाएंगे। इस समय संतान सुखों के लाभ मिलेंगे, आपके संतान आपके कहना मानेंगे। उच्च शिक्षा का योग, पेट संबंधी समस्याओं में कमी, सिर दर्द की समस्याओं में कमी दिखने चालू हो जाएंगे। सरकारी कामकाज का विशेष लाभ भी आपको प्राप्त होगा। रिश्तेदारों से और भाइयों से लाभ मिल जाएंगे। 10 दिसंबर से 20 दिसंबर के मध्य में यह आपको जो है कर्ज से मुक्ति कराने वाला रहेगा। मानसिक शांति, धन की प्राप्ति और उच्च प्रकार के लोगों से संपर्क भी कराएगा। इस समय विदेश यात्राओं का संजोग बहुत बेहतर आपको देखने को मिलेंगे। और सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है, कुछ लोग जो आपको सपोर्ट नहीं कर रहे थे सपोर्ट करना भी चालू कर देंगे और कर्ज और शत्रु भी आपके जो है ऑटोमेटिक समाप्त होने चालू हो जाएंगे। फिर भी बुध के फल को बहुत बेहतर बनाना चाहते हैं तो प्रत्येक दिन पीले रंग का पुष्प गणेश जी को अवश्य अर्पित करिएगा। सिंह राशि वाले जब बुध अस्तगत होंगे 12 नवंबर से लेकर 20 दिसंबर के मध्य में, तो 12 नवंबर से 21 नवंबर के मध्य में थोड़े से आपके पराक्रम में कमी दिखेंगे, आय में थोड़ी सी कमियां दिखेंगी, व्यर्थ के खर्च तो अवश्य हो सकते हैं। पुराने रिश्तेदारों से या फिर पुराने लव रिलेशन में आपका सुधार होगा, हो सकता है कि आप उनसे मिल भी सकते हैं। हालांकि सरकारी कामकाज में थोड़ा सा ध्यान देने की आवश्यकता रहेगी। 21 नवंबर से 10 नवंबर के मध्य में माता का स्वास्थ्य ठीक हो जाएगा। पारिवारिक सुखों के अलावा धन के बरसात होने चालू हो जाएंगे। विदेशी से विदेशों से रिलेटेड एक्सपोर्ट इंपोर्ट, विदेशों से होने वाला इनकम अच्छा रहेगा। आपका विवाह के लिए उपयुक्त रिश्ते आएंगे और किसी जीवन में प्रेम संबंध भी स्थापित हो सकता है। फिर आपके 10 से 20 दिसंबर के मध्य में बुध पंचमेश रहेंगे, जो लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट का बड़ा लाभ देगा। आय स्थान को देखेगा, जिस कारण से आय में बढ़ोतरी, बड़े भाई बहनों से तालमेल में सुधार, पारिवारिक सुधार, धन में संचय और पुराने ऋण को भी आप दूर करने वाले रहिएगा। इस समय विवाह के रिश्ते भी सेट होने की पूर्ण रूपेण उम्मीद रहेंगी और अपनी बुद्धिमत्ता के कारण सरकारी कामकाज में आपके नेतृत्व क्षमता को बहुत अच्छे से देखा जाएगा और मेंटल पीस के अलावा बहुत सारे डिसीजन आप सही लीजिएगा। फिर भी बुध के फल को बहुत बेहतर बनाना चाहते हैं तो प्रत्येक दिन आपको क्या करना है, गणेश जी को जो है या तो लड्डू या फिर गुड़ का प्रत्येक दिन भोग लगाना है। कन्या राशि वाले जब बुध अस्तगत होंगे तो 12 नवंबर से लेकर के 21 नवंबर के मध्य में थोड़ा सा धन में कमी देखने को मिलेंगे। लव रिलेशन में थोड़े फैक्शन हो सकते हैं, कुछ निर्णय आपके जीवन में गलत हो सकते हैं और पिता का स्वास्थ्य या व्यापारिक स्तर में या सीनियर से थोड़ा मतभेद हो सकता है। इस समय नौकरी के अच्छे ऑफर भी आएंगे, लेकिन लालच में आकर के बदलाव मत कीजिएगा, परेशानी आपके माथे पे चढ़कर तांडव मचा सकता है।
फिर आपका सीधा बारह नव इक्कीस नवंबर से लेकर के दस दिसंबर के मध्य में पराक्रम में वृद्धि दिखेगा। कारकत्व स्थान में बुध रहेंगे इस समय पे, भाग्य आपका साथ देगा, रिश्तेदारों का पूर्ण रूपेण लाभ मिलेगा, नए व्यापार और नौकरियों के अवसर अच्छे प्राप्त होंगे, पदोन्नति के संपूर्ण रास्ते खुलेंगे, आपकी ख्याति और आपकी प्रभुता लोगों के समक्ष दिखनी चालू हो जाएंगी और हर निर्णय अपने जीवन में सही लेंगे। सरकार के पास फंसे हुए पैसे भी निकल जाएंगे और प्रॉपर्टी और वाहन के सुख भी देखने को मिलेंगे। फिर 10 दिसंबर से 20 दिसंबर के मध्य में बुध आपकी कुंडली के चतुर्थ स्थान पर रहेगा, जो आपके जीवन में सुख समृद्धि को बढ़ाने वाला रहेगा। माता पिता और सीनियर अधिकारी और रिश्तेदारों से आपके तालमेल बहुत ही अच्छे हो जाएंगे। संपत्ति का लाभ भी आपको प्राप्त होगा, वाहन का भी लाभ प्राप्त होगा, निर्णय आपके सही होंगे। रिसर्च के क्षेत्र में, मीडिया के क्षेत्र में या फिर जुडिशियल के क्षेत्र में अगर आप सीधे हैं तो सीधा लाभ की संभावनाओं को बढ़ाने वाला रहेगा। और विदेशों से एक्सपोर्ट इंपोर्ट में विशेष लाभ के अलावा बहुत हद तक विदेश यात्रा की संभावनाएं बढ़ जाएंगी। घरेलू कलह और बहुत ज़्यादा जो मेडिसिन वगैरह में एक्स्ट्रा या हॉस्पिटलाइजेशन में एक्स्ट्रा जो पैसे खर्च हो रहे थे, इसमें सुधार की संभावनाएं बढ़नी चालू हो जाएंगी। फिर भी बुध के फल को बहुत बेहतर बनाना चाहते हैं, कोशिश कीजिए ओम दुम दुर्गे नमः मंत्र का 21 बार प्रत्येक दिन जाप करने का। तुला राशि वाले, जब बुध हस्तगत होंगे 12 नवंबर से 20 दिसंबर के मध्य में, तो 12 नवंबर से 21 नवंबर के मध्य में थोड़े से कर्ज आपके बढ़ सकते हैं। थोड़ा सिर दर्द, पेट की समस्याएं और भाग्य उन्नति में थोड़ा दिक्कत हो सकता है। आज इस समय पदोन्नति प्रमोशन के अलावा थोड़ा सा पिता से मतभेद हो सकता है। अतः 12 नवंबर से 21 नवंबर के मध्य में कोई भी बड़ा निर्णय लेने से पहले सोचिएगा, गलत निर्णय नहीं लेना है, अकबका के निर्णय नहीं लेना है, अपनी भावुकता, फीलिंग और क्रोध पर नियंत्रण रखिएगा। फिर ये क्या होगा, 21 नवंबर से 10 नवंबर के मध्य में आपके धन के रास्ते खुलने चालू हो जाएंगे। प्रेम संबंध जो खराब हुआ था, इलीगल रिलेशन में किसी प्रकार के विवाद हुए थे जिसको नाजायज संबंध बोलते हैं, या ससुराल पक्ष से जो मतभेद की स्थितियों में परेशानियां आ रही थी, इसमें सुधार की संभावनाएं बढ़ जाएंगी। इसके बाद फिर जो है आपके जीवन में छोटे छोटे कामों में जो अवरोध उत्पन्न हो रहा था वह ठीक हो जाएगा, मित्रों को सपोर्ट मिल जाएगा। फिर 10 दिसंबर से 20 दिसंबर के मध्य में पराक्रमेश बुध जो है आपको पराक्रमी भी बना देगा। सरकार के पास या गलत जगह बिडिंग पे पैसा लगाने का निर्णय आप सही कर लेने वाले रहिएगा। छोटे भाई बहनों से आपके पूर्ण सपोर्ट मिल जाएंगे, भाग्य भी साथ देगा। प्रमोशन के रास्तों के अलावा विदेश यात्राओं की संभावनाएं भी बन जाएंगी। सिर दर्द, नेत्र की संबंधित समस्याएं, ससुराल पक्ष से रिलेटेड समस्याओं में सुधार देखने को मिलेगा। खानदानी प्रॉपर्टी विवाद के अलावा सामाजिक सुधार आपके बहुत अच्छे देखने को मिलेंगे। फिर भी बुध के फल को बहुत बेहतर बनाना चाहते हैं तुला राशि वाले, तो प्रत्येक दिन आपको क्या करना है, 12 नवंबर से 20 दिसंबर के मध्य में गणेश चालीसा का पाठ करना आपके लिए लाभकारी रहेगा।
वृश्चिक राशि वाले, जब बुध अस्तगत होंगे 12 नवंबर से 20 दिसंबर के मध्य में, तो 12 नवंबर से 21 नवंबर के मध्य में आपके कर्ज के योग बढ़ेंगे। क्रोध आपको बहुत ज़्यादा आएगा। आपके सीनियर अधिकारी या पिता या फिर आपसे बड़े रिश्तेदारों से मतभेद बढ़ सकते हैं। इसके अलावा सावधान रहिएगा, कर्ज और केस मुकदमा या दूसरों के लिटिगेशन में आप फंस सकते हैं। इसीलिए इस समय हर डिसीजन सही लीजिएगा, निर्णय सही लीजिएगा, मानसिक शांति बना करके रखिएगा, क्योंकि मैं सिर्फ बता सकता हूं, आके आपको सपोर्ट तो नहीं कर सकता हूं। फिर 21 नवंबर से 10 दिसंबर के मध्य में विवाह के रिश्ते आ जाएंगे, कर्ज के रास्ते खुल जाएंगे, यानी जो भी कर्ज लिए हैं वह खत्म होना चालू हो जाएगा। आय के स्रोतों में वृद्धि होना चालू हो जाएगा, पेट और पैरों की समस्याएं भी समाप्त हो जाएंगी। फिर 10 दिसंबर से 20 दिसंबर के मध्य में लव रिलेशन में सुधार हो जाएगा, धन की कमी नहीं होगी। इसके अलावा जो है पेट और पैरों की समस्याएं भी समाप्त हो जाएंगी। लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट का तो लाभ मिलेगा ही मिलेगा। सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है कि इस समय आपके फंसे हुए प्रॉपर्टी आपके पास आएंगे, बिक भी जाएंगे और विदेश यात्रा तो कोई रोक भी नहीं सकता है। ये वही समय रहेगा जिस समय आप बहुत छोटे-छोटे कामों को पूर्ण करने वाले रहिएगा। अपने प्रेम संबंध में लोगों से मिलने के लिए जाइएगा, विवाह के अच्छे रिश्ते आएंगे, पुराने पुराने लोग आपके पास लौटेंगे और सभी जगह फंसे हुए पैसे भी आपके जीवन में निकल जाएंगे। फिर भी बुध के फल को बहुत बेहतर बनाना चाहते हैं तो आपको 12 नवंबर से 20 दिसंबर के मध्य में कंटिन्यू जो है गणेश चालीसा का पाठ करना बेहतर रहेगा। वृश्चिक राशि वाले। धनु राशि वाले, जब बुध 12 नवंबर से लेकर के 20 दिसंबर के मध्य में अस्तगत हो जाएंगे तो देखिए 12 नवंबर से 21 नवंबर तक ये तुला राशि में रहेंगे, अतः आय स्थान में रहेंगे, लेकिन ये शुभता वाला फल नहीं दे पाएगा। अतः आय के स्रोतों को तो बढ़ाएगा, लेकिन उचित शिक्षा में बाधाएं उत्पन्न करेंगे। नए व्यापार के नौकरी और नौकरी में बहुत ज़्यादा संघर्ष के अलावा थोड़ा मैरिड लाइफ में डिस्टर्बेंस कर सकता है। तो आपको 12 नवंबर से 21 नवंबर तक अपने हालातों पर ध्यान दीजिएगा। लेकिन 21 नवंबर से 10 दिसंबर के मध्य में अगर ये अस्तगत नहीं होते तो केस मुकदमा बढ़ सकता था, जो कम जाएगा। कर्ज ज़्यादा बन सकता था, कर्ज में कमी हो जाएंगी। आपके पार्टनरशिपिंग या दाम्पत्य जीवन में विवाद हो सकता था, जिसमें रोकथाम की स्थितियां उत्पन्न हो जाएंगी। नेत्र के रोग, पेट के रोग और हृदय संबंधी समस्याएं बढ़ सकती थी, जिसमें यह कमी हो जाएगा, क्योंकि बुध तो कमजोर हो जाएगा। कितना लाभ होता है, मैंने कहा ना कभी-कभी ग्रहों का कमजोर होना भी लाभकारी होता है। फिर इसके बाद फिर जो है 21 दिसंबर से 10 दिसंबर के मध्य में, फिर 10 दिसंबर से 20 दिसंबर के मध्य में फिर आपके जीवन में जो है यह लाभ की संभावनाओं को बढ़ा देने वाला रहेगा, क्योंकि इस समय धनु राशिगत बुध रहेंगे, अतः विवाह की योग बन जाएंगे। इस समय जो है आपके जीवन साथी के तरक्की भी होंगे, जीवन साथी आपको सपोर्ट भी करेंगे, पिता का स्वास्थ्य ठीक होगा, आपका स्वास्थ्य ठीक होगा, खास करके जो व्यक्ति हृदय, किडनी से रिलेटेड, नसों की समस्याओं से परेशान है, सेक्सुअल डिजीज से रिलेटेड परेशान है, यूरिन इन्फेक्शन से परेशान है, तो आप लोगों के लिए सबसे पहले सुधार की संभावनाएं बन जाएंगी। नए व्यापार और नए नौकरियों के जो बहुत दिनों से बैठे हुए थे उसके अवसर अच्छे प्रारंभ हो जाएंगे और तरक्की के रास्ते भी खुल जाएंगे। फिर भी बुध के फल को बहुत बेहतर बनाना चाहते हैं तो कोशिश कीजिए प्रत्येक दिन लाल पुष्प जो है माता दुर्गा को अर्पित करने के लिए। मकर राशि वाले जब 12 नवंबर से लेकर के 21 नवंबर के मध्य में, 12 नवंबर से लेकर 20 दिसंबर के मध्य में बुध अस्तगत हो जाएंगे तो आपके ऊपर देखिए क्या प्रभाव पड़ेगा। सर्वप्रथम देखिए मकर राशि वाले, बुध आपकी कुंडली के भाग्य के मालिक होते हैं, अर्थात बुध आपके कार्यतत्व होते हैं। अतः 12 नवंबर से 21 नवंबर के मध्य में तुला राशिगत बुध जो है अस्तगत होगा, जो नए व्यापार में और नौकरियों में दिक्कत थोड़ा कर सकता है। भाग्य उन्नति, पदोन्नति में या सीनियर अधिकारियों से मतभेद कर सकता है, तो आपको थोड़ा सावधान रहना है। फिर आपको 21 नवंबर से 10 दिसंबर के मध्य में आय के स्रोत में बढ़ोतरी देखना चालू हो जाएगा। जहां पैसे फंसे हुए थे, जहां विवाद की संभावनाएं थी, वह सरकार हो या प्राइवेट आदमी हो, उस मामले में सुधार की संभावनाएं आपके जीवन में बढ़ने चालू हो जाएंगे। इसके अलावा जो है बुध आपका पेट की समस्याओं और पैरों की समस्याओं में कमी दे देगा। सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है कि कर्ज की मुक्ति भी हो जाएंगी और शत्रु भी दूर हो जाएगा। कितना लाभकारी है। सबसे बड़ा बात देखिए, 10 तारीख से 20 दिसंबर के मध्य में जब बुध अस्तगत रहेगा धनु राशि में, तो ये आपको केस मुकदमा और कर्ज में फंसा सकता था, तो केस मुकदमा और कर्ज से बचा देगा। प्रेम से विवाह के योगों में जो विवादित हो रहे थे उससे बचा देगा। जेल यात्राओं से आपको बचा देगा। मेंटल पीस, उच्च प्रकार के लोगों से संपर्क और बुरे से बुरे स्थितियों में भी धन की कमी आपके जीवन में नहीं होगी। फिर भी बुध के फल को बहुत बेहतर बनाना चाहते हैं, कोशिश कीजिएगा ओम दुम दुर्गा नमः मंत्र का 12 नवंबर से 20 दिसंबर के मध्य में जाप करने का। कुंभ राशि वाले जब 12 नवंबर से लेकर के 20 दिसंबर के मध्य में बुध अस्तगत होंगे तो आपके ऊपर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। कुंभ राशि वाले 12 नवंबर से लेकर के 21 नवंबर तक बुध तुला राशि में अस्तगत रहेंगे। अतः इस समय थोड़ा स्वास्थ्य आपका खराब हो सकता है, पेट पैरों की समस्याएं हो सकती हैं। इसके अलावा जो है थोड़ा सा लव रिलेशन में आपको ध्यान देना है, किसी कारण से विवाद नहीं करना है। हालांकि लव रिलेशन में आपकी स्थितियों में सुधार देखने को मिलेगा। इसके बाद फिर जो है उच्च शिक्षा और संतान के रास्ते खुलेंगे, लेकिन थोड़ा सा विवाद हो सकता है, तो आपको ध्यान की ध्यान देने की आवश्यकता रहेगी। इसके बाद फिर 21 दिसंबर से दस, 21 नवंबर से 10 दिसंबर के मध्य में नए नौकरी या व्यापार के अवसर ठीक हो जाएंगे। भाग्य भी साथ देगा। लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट का बड़ा लाभ देखने को मिलेगा। केस मुकदमा, घरेलू परेशानी, ससुराल पक्ष से तालमेल सुधार हो जाएंगे। बुद्धिमत्ता का लाभ मिलेगा। सरकारी कामकाज का पेंडिंग काम आपका पूर्ण हो जाएगा, खास करके गवर्नमेंट से रिलेटेड जो जॉब से रिलेटेड रहा है गवर्नमेंट में।
इसके बाद फिर 10 तारीख से लेकर के 20 दिसंबर के मध्य में आय के स्रोतों में बढ़ोतरी हो जाएगा, विदेश यात्रा के संभावनाएं बन जाएंगे, संतान सुख, संतान की तरक्की के रास्ते पूर्ण रूपेण खुलने चालू हो जाएंगे, पेट, पैरों और गलों की समस्याओं में सुधार देखने को मिलेगा। मानसिक शांति के अलावा प्रेम से विवाह के योग में बढ़ोतरी और विवाह के रिश्ते भी अच्छे आएंगे। फिर भी बुध के बुध ग्रह अस्तगत जो है इसके फल को बहुत बेहतर बनाना चाहते हैं तो प्रत्येक दिन सौंफ का भोग जो है भगवान बुद्ध को, माफ करेंगे, भगवान गणेश को अर्पित करना है। मीन राशि वाले जब 12 नवंबर से लेकर के <clears throat> 20 दिसंबर तक बुध अस्तगत रहेंगे तो आपके जीवन में देखिए इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। 12 नवंबर से लेकर के 21 नवंबर के मध्य में बुध अष्टम स्थान तुला राशिगत अस्तगत हो जाएंगे, यह लाभकारी फल हो जाएगा। क्या हो रहा था, माता का स्वास्थ्य जो खराब चल रहा था इसमें सुधार हो जाएगा। घरेलू खानदानी प्रॉपर्टी के विवाद जो चल रहे थे वह ठीक हो जाएंगे। आपके प्रॉपर्टी नहीं बिक पा रहे थे वह बिक जाएंगे। आप ही के परिवार के लोग आप ही के खिलाफ हो रहे थे वह कुछ सपोर्ट कर देने वाले रहेंगे। और इसके अलावा जो है वैवाहिक जीवन में शक की संभावनाएं, ये गलत रिलेशनशिप के कारण परेशानियां जो हो रही थी उसमें सुधार हो जाएगा। 21 नवंबर से 10 दिसंबर के मध्य में आपके सीनियर अधिकारी आपको सपोर्ट कर देंगे, क्योंकि शत्रुगत राशि में अस्त होगा तो बुध के अशुभ प्रभाव में कमी आ जाएगी। इसके अलावा जो है प्रमोशन, पदोन्नति और संपत्ति का लाभ मिल जाएगा। कॉन्फिडेंट आपके बहुत ही अच्छे रहेंगे, जिसके कारण जो है सरकार के पास फंसे हुए पैसे निकल जाएंगे। 10 दिसंबर से 20 दिसंबर के मध्य में नए व्यापार और नए नौकरियों के अच्छे अवसर दिखेंगे। अच्छे अच्छे लोगों से संपर्क स्थापित होंगे। आपके पैसे कहीं फंसे हुए थे वह पूर्ण रूप में निकल जाएंगे। अब बुरे से बुरे स्थितियों में धन की कमी नहीं होगी। फिर भी बुध के फल को बहुत बेहतर बनाना चाहते हैं मीन राशि वाले तो कोशिश करना है प्रत्येक दिन गणेश चालीसा का पाठ करने का और सूखा नारियल यानी गड़ी प्रत्येक दिन माता लक्ष्मी को या माता दुर्गा को भोग के स्वरूप में अर्पित करने का और स्वयं भी इसका सेवन करने का। प्रिय दर्शकों, 12 नवंबर से लेकर के 20 दिसंबर के मध्य में ग्रहों में युवराज बुध अस्तगत हो रहे हैं, तो इसका प्रभाव मेष राशि से लेकर के मीन राशि वाले और अन्य कर्म क्षेत्रों पर क्या पड़ेगा, इसकी संपूर्ण विस्तृत जानकारी मैंने आपके समक्ष प्रस्तुत किया है। तो उम्मीद करता हूं कि बताई गई जानकारी से पूर्ण रूपेण होंगे संतुष्ट। तो आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। मिलेंगे अगले वीडियो में और महत्वपूर्ण और ज्ञानवर्धक जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, अच्छे से रहिए, धन्यवाद।